केंद्र ग्रिमत्री अमिच शाह के खिलाफ एक फर्जी वीडियो के जरीए भड़ी साजिश का पर दाफाश हुआ है बामला चुनावों के बीच आरक्षन के मुद्दे से जुड़ा है इसलिए इस मामले में तुरंत अफायार दर्ज करके वीडियो को वारल करने वालों की त चाहिए एफायार दर्ज आरोपियों की तलाश में पुलिस चुनावी मात समर के बीच वाइरल हुए इस एडिक्टिट वीडियो ने हरकम मचा दिया है ये वीडियो के इंदिये गही मंत्री अमिच शा से जुड़ा था इसलिए बीजेपी और गहे मंत्राली की तरफ से नारोब लगाया की देलंगाना कॉंग्रेस ने अमिच शा का ये फर्जी वीडियो वाइरल किया है। दिल्ली पुलिस ने इस मामले में एक्स और फेस्बुक को लेटर लिखा है और पूछा है कि एडिक्टिट वीडियो के से अकाउंट से पोस्ट किया गया है दिल्ली पुलिस की आई एफसो यूनिट ने इस मामले में फायर दर्ज की है उदर आरक्षन के मुद्दे पर घ्रेमन्थी अमिश शा ने राहुल गांदी पर बड़ा हमला किया अमिश शा ने कहा कि आरक्षन के मुद्दे पर राहुल गांदी जूट फैला रहे है मैं आद देश की जनता को कहना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टीन हमेशा स्टी और ओबी सी के आरक्षन पर हमले किया है करनाटेक में उनकी सरकाराई 4% माइनोरिटी आरक्षन किया किसका कटा? OBC का कटा आंदरपदेश में उनकी सरकाराई वहाँ पर भी 5% माइनोरिटी आरक्षन किया किसका कटा? SC, ST, OBC का कटा और जाम्या मिलिया और अलिगर्ड उनिवर्सिटी में भी आज भी SC, ST, OBC आरक्षन से महरूम है इसका एक मात्र कारण कॉंग्रेस की SC, ST, OBC निती है आरक्षन पर वाइराल एडिक्टिड वीडियो को लेकर संग प्रम्ग मोहन भागपत में भी अपना रियक्षन दिया है एक वीडियो घुम रहा है कि संग वाले बाहर से तो बाती अच्छे करें अंदर जाके कहते हैं आरक्षन का हमारा विरोध है बाहरम भोल नहीं सकते अभी एकदम असत्य बात है, गलत बात है जब से आरक्षन आया है तब से सम्विधान सम्मत सारे आरक्षन को संग पूरुन समर्थन देता है और संग ये कहता है कि आरक्षन जिनके लिए है उनको जब तक आवश्चक लगेगा या सामाजिक कारणों से दिया गया है वो भेदभाव जब तक है तब तक ये आरक्षन जारी रहना चाहिए फिलहाल इस मामले में दिल्ली पुलिस ने अपनी धर पकड तेज कर दी है और उन आर्यूपियों तक पहुँचने की कोशिश की जा रही है जिन्होंने पॉलिक्टिकल माइलेज लेने के लिए वर्जी वीडियो को वाइरल किया है